Hello everyone, welcome back to PCS Mind. दोस्तों, आप सभी का बिहार तथ्य सार घटना चक्र 2024 की सीरीज में स्वागत है। यहाँ पर हम बिहार तथ्य सार घटना चक्र 2024 को कवर कर रहे हैं। आपको बता दें कि इस मैगजीन की तीन से चार क्लासेस आपकी ऑलरेडी आ चुकी हैं और इनकी प्लेलिस्ट इसी चैनल पर बना दी गई है, तो आप प्लेलिस्ट में जाकर इसकी सभी क्लासेस को देख सकते हैं। आज की वीडियो में हम कवर करने वाले हैं बिहार का इतिहास। लास्ट वीडियो में हमने कवर किया था बिहार का भूगोल। एक ही वीडियो में बिहार का भूगोल, बिहार की ज्योग्राफी आपका कंप्लीटली कवर हो गया था। आज की वीडियो में हम बिहार का इतिहास कवर करेंगे। बिहार के इतिहास में आपको तीन भाग में बांटकर पढ़ना होगा। सबसे पहले हम पढ़ेंगे बिहार का प्राचीन इतिहास, Ancient History. देन हम कवर करेंगे बिहार की मिडिवल हिस्ट्री को, मध्यकालीन इतिहास को। देन हम कवर करेंगे बिहार के आधुनिक इतिहास यानी कि बिहार की मॉडर्न हिस्ट्री को। ठीक है, तो तीन भाग में बांटकर हम यहाँ पर बिहार के इतिहास को कवर करेंगे। दोस्तों, आपको बता दें कि ये सीरीज बिहार के सभी एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है। तो आप चाहे बिहार के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, अगर आप BPSC SPECIAL के पोर्शन को कवर करना चाहते हैं तो आप इस सीरीज को फॉलो कर सकते हैं। इसकी प्लेलिस्ट बना दी गई है। इसके अलावा अगर आप इस मैगजीन की पीडीएफ लेना चाहते हैं तो इस मैगजीन की पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। आपको टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर लेना है। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करने के लिए आपको सर्च करना है at the rate P C S mind. आप हमारे चैनल को ज्वाइन कर लें, वहां पर आपको इसकी पीडीएफ प्रोवाइड कर दी जाएगी। ठीक है, चलिए फिर शुरू करते हैं आज की क्लास।
तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बिहार तथ्य सार घटना चक्र 2024 को हम कवर कर रहे हैं। यहाँ पर इस मैगजीन का इंडेक्स दिया गया है, तो चैप्टर वाइज यहाँ पर हम सभी टॉपिक्स को कवर करेंगे। आपको बता दें कि लास्ट क्लास में हमने बिहार का भूगोल कवर कर दिया है, इसकी प्लेलिस्ट बना दी गई है, तो प्लेलिस्ट में जाकर आप सभी क्लासेस को देख सकते हैं। आज की वीडियो में बिहार का इतिहास हम कवर करने वाले हैं। चलिए फिर शुरू करते हैं। देखिए, यहाँ से आपका बिहार का इतिहास शुरू हो जाता है। बिहार का इतिहास विभिन्न राजवंशों तथा महान व्यक्तियों और कई धर्मों के जन्मस्थान से विरासत में प्राप्त एक समृद्ध संस्कृति को इंगित करता है। आप सभी को पता है कि बिहार में विभिन्न राजवंश रहे हैं और विभिन्न महान व्यक्तियों का जन्म हुआ है। बिहार कई धर्मों का जन्मस्थान भी रहा है, जिसके कारण से बिहार की संस्कृति एक समृद्ध संस्कृति है। बिहार ऐतिहासिक रूप से मौर्य वंश की न केवल मुख्य भूमि रहा है, बल्कि बौद्ध धर्म का एक प्रमुख केंद्र भी रहा है। तो आपको पता होना चाहिए कि बिहार मौर्य वंश की मुख्य भूमि रहा था और बौद्ध धर्म का एक प्रमुख केंद्र भी बिहार है। इसके अलावा नालंदा विश्वविद्यालय जैसे विश्वविद्यालय बिहार की धरती पर ही सुशोभित हुए हैं। इस अध्याय में हम बिहार के इतिहास को परीक्षा उपयोगी तथ्यों के प्रकाश में देखेंगे। तो यहाँ पर हम To The पॉइंट चीजों को कवर करेंगे आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। चलिए फिर देखते हैं। और सबसे पहले हम बिहार के इतिहास में कवर करने जा रहे हैं बिहार का प्राचीन इतिहास, Ancient History बिहार की प्राचीन इतिहास को हम यहाँ पर कवर करेंगे। देखिए, बिहार का इतिहास प्राचीन काल में पुरा पाषाण काल एवं ताम्र युग की आदिम सभ्यता तक जाता है। मुंगेर से निम्न पुरापाषाण काल के अवशेष प्राप्त हुए हैं। तो ये पॉइंट आप ध्यान से देखेंगे कि बिहार आपके जो निम्न पुरापाषाण काल के अवशेष हैं ये बिहार में कहाँ से प्राप्त हुए हैं। इस प्रकार से क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। यहाँ पर हम चीज़ों को To The point cover कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स, निम्न पुरापाषाण काल के अवशेष आपके मुंगेर से प्राप्त हुए हैं। इसके अलावा चिरांद, सारण और चेचर वैशाली से नवपाषाण युग के अवशेष प्राप्त हुए हैं। यहाँ से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। देखिए, जहाँ से भी मोस्ट प्रोबेबिलिटी होती है, ज़्यादा संभावना होती है क्वेश्चन पूछे जाने की, उसे मैं आपको हाईलाइट करके बता देती हूँ कि यहाँ से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो आप इन चीज़ों पर थोड़ा ज़्यादा ध्यान देंगे, ठीक है। तो आपसे पूछा जा सकता है कि निम्न पुरापाषाण काल के अवशेष कहाँ से प्राप्त हुए हैं बिहार में। आपसे ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि नवपाषाण युग के अवशेष बिहार में कहाँ से प्राप्त हुए हैं। तो यहाँ पर आप याद रखेंगे कि नवपाषाण युग के अवशेष बिहार में चिरांद, सारण और चेचर वैशाली से प्राप्त हुए हैं। इस प्रकार के क्वेश्चंस आपसे प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं, उसी आधार पर आपको यहाँ पर बताया जा रहा है। देखिए, सर्वप्रथम ऋग्वेद में बिहार के क्षेत्र के लोगों का वर्णन है, जहां उन्हें कीकट किरात कहा गया है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि सर्वप्रथम बिहार के क्षेत्र के लोगों का वर्णन कहाँ पर किया गया था, ऋग्वेद में। और ऋग्वेद में बिहार के क्षेत्र के लोगों को क्या कहा गया है, तो यहाँ पर इन्हें कीकट किरात कहा गया है, ठीक है। इस शब्दावली को यहाँ पर आप याद रखेंगे। इसके अलावा बिहार का इतिहास आर्यों के आगमन के साथ विधिवत प्रारंभ होता है। आर्यों को आग की जानकारी थी एवं वे कृषि कार्य करते थे। मनु के पुत्र नाभानंदिष्ट ने वैशाली साम्राज्य की स्थापना की थी। तो आप देख सकते हैं आर्यों को आग की जानकारी थी और वे कृषि कार्य भी करते थे। इसके अलावा जो मनु के पुत्र थे नाभानंदिष्ट, इन्होंने ही वैशाली साम्राज्य की स्थापना की थी। प्राचीन बिहार के इतिहास की जानकारी अथर्ववेद एवं पंचविश ब्राह्मण में मिलती है। अथर्ववेद और पंचविश ब्राह्मण से पता चलता है कि मगध में व्रात्य रहते थे, किंतु ऋग्वेद में उल्लेख है कि मगध के सबसे प्राचीन वासी क्षत्रिय वर्ण के थे। उन्हें आर्य हे दृष्टि से देखते थे क्योंकि वे वैदिक बलि के बारे में नहीं जानते थे। इसके अलावा कनिंघम ने बोधगया में बोधगया मंदिर को खोजा। उन्होंने गिरियक पहाड़ी में उत्खनन कर इंद्रशिला गुफा का पता लगाया, जिसका वर्णन हेनसांग और फाहियान ने भी किया है।
इसके अलावा कनिंघम की सबसे बड़ी उपलब्धि बड़गांव का पता लगाना था, जो राजगीर के समीप प्राचीन नालंदा महाविहार का स्थल है। यहाँ से दो अभिलेख भी प्राप्त हुए हैं जिन पर नालंदा उत्कीर्ण है। कनिंघम ने बिहार शरीफ में घोषरावा गांव की पहचान कन्नौज के राजा यशोवर्मन द्वारा स्थापित गांव के रूप में की थी। कनिंघम ने बशाड़ के अवशेषों के आधार पर वैशाली के प्राचीन स्थल का पता लगाया था। इसके अलावा पूर्वी चंपारण जनपद के केसरिया स्तूप, लोरिया अरेराज के अशोक स्तंभ का भी कनिंघम ने पता लगाया था। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने कनिंघम के बारे में काफ़ी सारे फैक्ट्स देखे। हमने यहाँ पर देखा कि कनिंघम ने ही बोधगया में बोधगया मंदिर को खोजा था। अगर आपसे पूछा जाता है कि बोधगया मंदिर को किसने खोजा था तो आप याद रखेंगे ये कनिंघम ने किया था। इसके अलावा कनिंघम ने गिरियक पहाड़ी में उत्खनन कर इंद्रशिला गुफा का पता लगाया था। इसका वर्णन हेनसांग और फाहियान के द्वारा भी किया गया है। तो यहाँ पर कनिंघम के बारे में काफ़ी सारे फैक्ट हमने देखे हैं, इन्हें आप ध्यान रखेंगे। इसके अलावा यहाँ पर बताया गया है कि कनिंघम की सबसे बड़ी उपलब्धि बड़गांव का पता लगाना था, जो कहाँ पर है, जो राजगीर के समीप प्राचीन नालंदा महाविहार का स्थल है। और यहाँ से, कहाँ से, बड़गांव से, तो यहाँ से आपके दो अभिलेख भी प्राप्त हुए हैं जिन पर नालंदा उत्कीर्ण है। इसके अलावा हमने देखा कि कनिंघम ने बिहार शरीफ में घोषा रावा गांव की पहचान कन्नौज के राजा यशोवर्मन द्वारा स्थापित गांव के रूप में की थी। इसके अलावा कनिंघम ने बशाड़ के अवशेषों के आधार पर वैशाली के प्राचीन स्थल का भी पता लगाया। पूर्वी चंपारण जनपद के केसरिया स्तूप, केसरिया स्तूप, लोरिया अरेराज के अशोक स्तंभ का भी कनिंघम के द्वारा ही पता लगाया गया था। दोस्तों, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के जरिए सूचना प्राप्त होती है कि विक्रमशिला बौद्ध महाविहार की स्थापना प्रसिद्ध पाल शासक धर्मपाल द्वारा की गई थी। उत्तर वैदिक काल से बिहार का यह क्षेत्र प्राचीन इतिहास का अंग बन गया। आधुनिक राजगृह और गया के आसपास के क्षेत्र अथर्ववेद में वर्णित हैं। कोढ़ को हटाने वाली औषधि का आविष्कार मगध में रहने वाली असुर माया रूप नामक प्रथम स्त्री चिकित्सक ने किया था। इसके अलावा बिहार के मिथिला क्षेत्र में आर्यों का प्रवेश उत्तर वैदिक काल में हुआ था। ध्यातव्य है कि बिहार के संदर्भ में जानकारी बौद्ध साहित्यों जैसे अंगुत्तर निकाय, दीर्घ निकाय, विनय पटक के अतिरिक्त जैन साहित्य भगवती सूत्र से जानकारी प्राप्त होती है। विश्व में सबसे पहली गणतंत्रात्मक शासन पद्धति का जन्म वैशाली गणराज्य में हुआ था। ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम में काफी बार पूछा गया है कि विश्व में सबसे पहली गणतंत्रात्मक शासन पद्धति का जन्म कहाँ पर हुआ था, तो आपको याद रखना है इसका सबसे पहले जन्म विश्व में वैशाली गणराज्य में ही हुआ था। किसका? गणतंत्रात्मक शासन पद्धति का। इसके अलावा विधेय माधव की कहानी शतपथ ब्राह्मण में मिलती है, जिसमें विधेय माधव सरस्वती नदी के तट पर रहते थे तथा वैश्वानर अग्नि को मुख्य मुख में धारण किए हुए थे। घृत का नाम लेते ही अग्नि मुख से बाहर आ गई तथा नदियों को जलाती हुई सदानीरा, बिहार की वर्तमान गंडक नदी, तो बिहार की वर्तमान गंडक नदी का नाम ही सदानीरा था, सदानीरा के तट पर ठहर गई। इसके अलावा विधेय माधव अग्नि के पीछे पीछे अपने गुरु गौतम राहुगण के साथ सदानीरा के तट तक आए। सदानीरा नदी कौशल और विदेह की सीमा थी। ठीक है, तो यहाँ पर आप याद रखेंगे कि विधेय माधव की जो कहानी है इसका वर्णन शतपथ ब्राह्मण में मिलता है। भारत में सर्वप्रथम 600 ईस्वी पूर्ण के लगभग संगठित राज्यों की स्थापना हुई। इन राज्यों में 16 महाजनपदों का अति महत्व है। महाजनपदों के संदर्भ में सर्वप्रथम बौद्ध साहित्य की अंगुत्तर निकाय तथा जैन साहित्य भगवती सूत्र में चर्चा मिलती है। दोस्तों यहाँ पर आप एक चीज याद रखेंगे, अंगुत्तर निकाय अगर आपसे पूछा जाता है कि अंगुत्तर निकाय क्या है तो आपको ध्यान रखना है कि अंगुत्तर निकाय एक बौद्ध साहित्य है। ठीक है, इसके अलावा भगवती सूत्र क्या है, भगवती सूत्र एक जैन साहित्य है। ठीक है, इन 16 महाजनपदों में से 3 महाजनपद मगध, वज्जी एवं अंग बिहार में अवस्थित हैं। तो आप देख सकते हैं सोलह महाजनपदों में से जो तीन महाजनपद थे मगध, वज्जी और अंग, ये तीनों ही बिहार में अवस्थित हैं। इसके अलावा छठी शताब्दी ईस्वी पूर्ण के 16 महाजनपदों में से बिहार के तीन महाजनपद मगध, वज्जी और अंग का वर्णन अंगुत्तर निकाय जो कि एक बौद्ध साहित्य है एवं भगवती सूत्र जो कि जैन साहित्य है, तो इन दोनों में ही बिहार के तीन महाजनपदों का वर्णन मिलता है। तो चलिए बात करते हैं अभी बिहार स्थित महाजनपदों से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्यों की। देखिए, बुद्धकालीन राजनीति समाज में दस गणराज्यों की चर्चा प्राप्त होती है। इन गणराज्यों में सर्वाधिक प्रतिष्ठित वज्जी संघ था। यहाँ पर आप वज्जी संघ के कुल सदस्य देख सकते हैं। ये हैं आपके लिच्छवी, वज्जी, विधेय जिसे मिथिला कहा जाता है। इसके अलावा उग्र जिसे हत्याग्राम कहा जाता है, ज्ञात्रक, कुरु, कुरु को हस्तिनापुर के नाम से जाना जाता है, भोगनगर, इक्ष्वाकु, अयोध्या। तो यहाँ पर आप वज्जी संघ के कुल सदस्यों को देख सकते हैं। ये सभी आपके वज्जी संघ में शामिल थे। इसके अलावा दोस्तों अंग जो कि आधुनिक भागलपुर व मुंगेर जनपद की, तो मुंगेर जनपद में पड़ता है। कौन सा आपका ये अंग जो है, ठीक है, अंग आधुनिक भागलपुर व मुंगेर जनपद। अंग की राजधानी चंपा थी। तो ये काफी इंपॉर्टेंट चीज है, यहाँ पर आपको याद रखना है। अंग की राजधानी क्या थी? अंग की राजधानी चंपा थी। बिंबिसार ने इसे मगध में मिला लिया था। इसके अलावा अंग राज्य की आरंभिक राजधानी मालिनी थी। कालांतर में इसका नाम चंपा या चंपा चंपावती हो गया। चीनी यात्री हेनसांग ने चंपा को चेनाप्पो से संबोधित किया है। ये चीज भी आप याद रखेंगे कि चंपा को चेनाप्पो के नाम से किसने संबोधित किया था, तो ये चीनी यात्री थे हेनसांग, जिन्होंने इसे चेनाप्पो के नाम से संबोधित किया था।
इसके अलावा वज्जी संघ मगध के उत्तर दिशा में आठ गणराज्यों का एक संघ था, जिसमें विदेह, वज्जी और लिच्छवी विशेष रूप से प्रसिद्ध थे। वज्जी संघ में सबसे प्रबल लिच्छवी थे, जिनकी राजधानी वैशाली थी, जो आधुनिक वैशाली जनपद का बसाड़ गांव था। यहाँ पर आप लिच्छवी की राजधानी याद रखेंगे। वज्जी संघ में सबसे प्रबल लिच्छवी था। लिच्छवी की राजधानी क्या थी? तो लिच्छवी की राजधानी यहाँ पर वैशाली थी। विदेह अपने दार्शनिक राजाओं के लिए प्रसिद्ध था, इसकी राजधानी मिथिला थी। यहाँ पर आपको विधेय, विधेय की भी राजधानी को याद रखना है। विधेय की राजधानी क्या थी? मिथिला। यहाँ पर हमने आपको तीन संघ की राजधानी बताई है बेसिकली। सबसे पहले हमने आपको बताया कि यहाँ पर अंग की राजधानी क्या थी? अंग की राजधानी चंपा थी। दूसरा, विदेह की राजधानी क्या थी? तो विदेह की राजधानी यहाँ पर मिथिला थी, ठीक है। तो विदेह की राजधानी यहाँ पर मिथिला है और लिच्छवी की राजधानी क्या है? लिच्छवी की राजधानी वैशाली है। इन तीनों की राजधानियों को यहाँ पर आपको याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं और हम यहाँ पर अभी कवर करने वाले हैं बौद्ध संगीतियां, ठीक है। बौद्ध संगति काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ से आपसे हर साल एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। इस टेबल को आपको काफी अच्छे से याद कर लेना है, ठीक है, तो आपसे क्वेश्चन एग्जाम में गलत नहीं होगा। इसे आपको बार बार देखते रहना है। दोस्तों आपको बता दें कि बौद्ध संगतियां यहाँ पर टोटल चार बौद्ध संगति हुई है, प्रथम, द्वितीय, तृतीय और चतुर्थ, ठीक है। यहाँ पर आपको याद रखना है कौन सी बौद्ध संगति का स्थान क्या है, किसी भी बौद्ध संगति का, ठीक है, कौन से स्थान पर हुई थी, कौन से समय में हुई थी, उसके अध्यक्ष कौन थे, शासक कौन थे उस टाइम पर, और उससे रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण तथ्य, इतनी चीजों को आपको यहाँ पर याद रखना होगा। चलिए देखते हैं। सबसे पहली बौद्ध संगति जो प्रथम बौद्ध संगति है ये आपकी राजगृह में हुई थी, सप्तपर्णी गुफा, ठीक है। प्रथम बौद्ध संगति आपकी राजगृह नामक स्थान पर हुई थी। कब हुई थी? चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्ण में हुई थी। इसके अध्यक्ष कौन थे? प्रथम बौद्ध संगति के अध्यक्ष महाकश्यप थे और इसके शासक अजातशत्रु, जो कि हर्यक वंश के शासक थे, ठीक है। तो आपसे क्वेश्चन किसी भी प्रकार से पूछा जा सकता है। आपसे पूछा जा सकता है कि प्रथम बौद्ध संगति कहाँ पर हुई थी, तो आप याद रखेंगे राजगृह में हुई थी। कौन से समय में हुई थी? चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्ण में हुई थी। प्रथम बौद्ध संगति के अध्यक्ष कौन थे? तो महाकश्यप प्रथम बौद्ध संगति के अध्यक्ष थे। प्रथम बौद्ध संगति के शासक कौन थे? प्रथम बौद्ध संगति के समय में शासक कौन थे? तो ये थे अजातशत्रु, ठीक है। इसके अलावा आपको याद रखना है प्रथम बौद्ध संगति के समय ही विनय पिटक एवं सुत्त पिटक का संकलन किया गया था। इसके बाद द्वितीय बौद्ध संगति आपकी वैशाली में हुई थी तीन सौ तिरासी ईस्वी पूर्ण में। द्वितीय बौद्ध संगति के अध्यक्ष थे सर्वकामी या सबाकामी, ठीक है। और इसके शासक थे काला अशोक। इस टाइम पर जो शासक थे वो काला अशोक थे। काला अशोक शिशुनाग वंश से संबंधित हैं, ठीक है। और द्वितीय बौद्ध संगति के समय बौद्ध धर्म स्थविर एवं महासंघिक में विभाजित हो गया था, तो बौद्ध धर्म का यहाँ पर विभाजन हो जाता है।
स्थविर एवं महासंघिक में। तो ये भी चीज आपको ध्यान रखनी है कि बौद्ध धर्म का विभाजन कौन सी बौद्ध संगति के समय हुआ था? द्वितीय बौद्ध संगति के समय हुआ था। बात करते हैं तीसरी बौद्ध संगति की। तीसरी बौद्ध संगति आपकी पाटलिपुत्र में हुई थी दो सौ सैंतालीस ईस्वी पूर्ण में, और इसके अध्यक्ष थे मोगलीपुत सित। ठीक है, ये नाम आप याद रखेंगे, मोगलीपुतिस, ये इसके अध्यक्ष थे और इस समय शासक थे अशोक, जो कि मौर्य वंश के शासक थे। ठीक है, तृतीय बौद्ध संगति के समय ही तीसरा पिटक अभिधम्म पिटक को जोड़ा गया था। विनय पिटक और सुत्त पिटक का संकलन कब हुआ था? प्रथम बौद्ध संगति में। इसके बाद तीसरा पिटक जो कि अभिधम्म पिटक है, इसको जोड़ा गया था तृतीय बौद्ध संगति के समय। नेक्स्ट है आपकी चतुर्थ बौद्ध संगति। चतुर्थ बौद्ध संगति आपकी कुंडलवन कश्मीर में हुई थी। ठीक है, और इसके अध्यक्ष थे वसुमित्र। वसुमित्र इसके अध्यक्ष थे और अश्वघोष इसके उपाध्यक्ष थे। इस समय के राजा थे कनिष्क। कनिष्क राजा आपके ये कुषाण वंश से संबंधित हैं, तो कनिष्क चतुर्थ बौद्ध संगति के राजा थे। और इस समय बौद्ध धर्म हीनयान एवं महायान में विभाजित हो गया था। ये पॉइंट भी आपको याद रखना है कि बौद्ध धर्म हीनयान एवं महायान में कब विभाजित हुआ था, कौन सी बौद्ध संगति के समय विभाजित हुआ था, तो चतुर्थ बौद्ध संगति के समय विभाजित हुआ था। इस टेबल को आप काफी अच्छे से याद कर लें। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर हमने अपनी चारों बौद्ध संगतियों को काफी अच्छे से कवर कर लिया है। अभी नेक्स्ट है आपकी जैन संगतियां। जैन संगतियों को भी आपको अच्छे से याद कर लेना है। टोटल दो जैन संगतियां हुई थी। प्रथम जैन संगति आपकी पाटलिपुत्र में हुई थी और द्वितीय जैन संगति आपकी वल्लभी गुजरात में हुई थी। इन दोनों के ही स्थान के नाम आपको अच्छे से याद रखने हैं। इसके अलावा आप देख सकते हैं कि प्रथम जैन संगति आपकी 310 ईस्वी पूर्ण में हुई थी, जबकि द्वितीय बौद्ध संगति 512 ईस्वी पूर्ण में हुई थी। प्रथम जैन संगति के अध्यक्ष थे आपके स्थूलभद्र, जबकि द्वितीय जैन संगति के अध्यक्ष थे देवर्धि क्षमाश्रमण। ठीक है, प्रथम जैन संगति के समय शासक थे आपके चंद्रगुप्त मौर्य, इसे आप याद रखेंगे। इसके अलावा प्रथम जैन बौद्ध संगति नहीं, सॉरी जैन संगति। ठीक है, देखिए प्रथम जैन संगति के महत्वपूर्ण तथ्य हैं। जैन धर्म दिगंबर एवं श्वेतांबर में विभाजित 12 अंगों का संपादन। ये आप यहाँ पर ध्यान देंगे कि जैन धर्म आपका दिगंबर एवं श्वेतांबर में विभाजित हुआ था कब? प्रथम जैन संगति के समय, और इसी समय 12 अंगों का संपादन भी किया गया था। द्वितीय जैन संगति के समय धर्म ग्रंथों का अंतिम संकलन कर लिपिबद्ध किया गया था। ठीक है, तो ये चीज भी आप याद रखेंगे। तो ये थी आपकी जैन संगतियां, काफी इंपॉर्टेंट थी। अभी हम महात्मा बुद्ध के बारे में समझेंगे, बात करेंगे, इसको याद करेंगे महात्मा बुद्ध के बारे में कुछ जरूरी तथ्यों को। देखिए महात्मा बुद्ध।
महात्मा बुद्ध का जन्म पाँच ईस्वी पूर्ण कपिल वस्तु के लुम्बिनी में कुल शाक्य वंश में हुआ था, ठीक है। तो महात्मा बुद्ध का जन्म पाँच ईस्वी पूर्ण में कपिल वस्तु के लुम्बिनी में हुआ था। इनकी मृत्यु चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्ण कुशीनगर में हुई थी। इनके बचपन का नाम सिद्धार्थ था, पिता का नाम शुद्धोधन था, माता का नाम महामाया था और महामाया ये इनकी सौतेली माँ यानी कि मौसी थी। इसके अलावा नहीं, देखिए एक चीज है यहाँ पर, महात्मा बुद्ध की माता का नाम महामाया था और इनकी सौतेली माँ जो मौसी थी वो थी प्रजापति गौतमी, ठीक है। प्रजापति गौतमी इनकी ये सौतेली माँ थी और इनकी माता कौन थी? महामाया। इनकी पत्नी का नाम यशोधरा था, जिसको बिंबा गोपा ये भी कहा जाता है, और इनके पुत्र का नाम था राहुल, ठीक है। उनतीस वर्ष में गृहत्याग कर दिया था महात्मा बुद्ध ने। तो गृहत्याग की घटना जो थी ये क्या कहलाती है? ये महाभिनिष्क्रमण की घटना कहलाती है। ये चीज आप ध्यान देंगे कि 29 वर्ष की आयु में ही महात्मा बुद्ध ने गृह त्याग कर दिया था और गृह त्याग की घटना महाभिनिष्क्रमण कहलाती है। इसके अलावा 35 वर्ष की आयु में इन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, छह वर्ष की तपस्या के पश्चात। इसके बाद वैशाख पूर्णिमा की रात पीपल वृक्ष के नीचे निरंजना नदी के तट पर ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, तब से ये बुद्ध कहलाए। बौद्ध धर्म के संस्थापक है महात्मा बुद्ध। बौद्ध धर्म के त्रिरत्न हैं बुद्ध, धम्मा और संघ। बुद्ध, धम्म और संघ ये बौद्ध धर्म के त्रिरत्न हैं। यहाँ पर हम देखेंगे महात्मा बुद्ध तथा बौद्ध धर्म से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को। देखिए, गौतम बुद्ध के जन्म से संबंधित प्रतीक क्या है? तो गौतम बुद्ध के जन्म से संबंधित प्रतीक कमल है, ये चीज आप याद रखेंगे। दूसरा, गौतम बुद्ध के गृहत्याग से संबंधित प्रतीक है घोड़ा। गौतम बुद्ध के ज्ञान प्राप्ति से संबंधित प्रतीक है पीपल का वृक्ष। गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश दिया था सारनाथ में। कौशल के राजा जिसने परिवार के साथ बुद्ध की शिष्यता ग्रहण की थी, ये थे आपके प्रसेनजीत। प्रसेनजीत कौशल के राजा थे जिन्होंने अपने परिवार के साथ बुद्ध की शिष्यता ग्रहण की थी, ठीक है। दोस्तों, बौद्ध धर्म के चार आर्य सत्य हैं। बौद्ध धर्म के चार आर्य सत्य हैं दुख, दुख समुदाय, दुख निरोध, दुख निरोध गामिनी प्रतिपदा। तो ये बौद्ध धर्म के चार आर्य सत्य हैं। इसके अलावा बौद्ध धर्म में अष्टांगिक मार्ग बताया गया है। अष्टांगिक मार्ग है आपका सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प, सम्यक वाक, सम्यक कर्मांत, सम्यक आजीव, सम्यक व्यायाम, सम्यक स्मृति, सम्यक समाधि। ये बौद्ध धर्म के अष्टांगिक मार्ग हैं। इसके अलावा प्रतीत्य समुत्पाद बुद्ध के उपदेशों का सार है। तो ये चीज भी आप याद रखेंगे, बुद्ध के उपदेशों का सार क्या है? प्रतीत्य समुत्पाद। चलिए अभी हम महावीर के बारे में देखने वाले हैं, ठीक है। अभी हमने महात्मा बुद्ध के बारे में देखा, अभी हम बात करेंगे महावीर के बारे में। तो महावीर का जन्म पाँच सौ निन्यानवे ईस्वी पूर्ण वैशाली के निकट कुंडग्राम में हुआ था और इनका कुल क्या था? इनका कुल था ज्ञात्रक। इनकी मृत्यु पाँच सौ सत्ताईस ईस्वी पूर्ण पावापुरी में हुई थी। तो महावीर की मृत्यु कहाँ पर हुई थी? पावापुरी में। इनके पिता का नाम सिद्धार्थ था, माता का नाम त्रिशला जो कि लिच्छवी राजकुमारी थी। इनकी पत्नी यशोदा थी और इनकी पुत्री प्रियदर्शना थी। इनके जमाता जमाली थे। तो ये चीज आप इतनी चीजों को याद रखेंगे महावीर के बारे में। दोस्तों महावीर ने 30 वर्ष में गृह त्याग किया था। 42 वर्ष की आयु में कैवल्य सर्वोच्च ज्ञान की प्राप्ति की थी 12 वर्ष की तपस्या के पश्चात। तो ये वर्ड आप ध्यान देंगे, कैवल्य। कैवल्य क्या है? कैवल्य सर्वोच्च ज्ञान को प्राप्त कर लेना है, जो कि जैन धर्म से संबंधित एक शब्दावली है कैवल्य, ठीक है। इसके बाद ज्ञान प्राप्ति। ज्ञान प्राप्ति जृंभिका ग्राम के निकट ऋजुपालिका नदी के किनारे साल वृक्ष के नीचे इन्होंने ज्ञान की प्राप्ति की थी महावीर ने। कैवल्य प्राप्त होने के बाद केवलिन, जिन विजेता, अहर्त योग्य एवं निर्ग्रंथ बंधन रहित ये कहलाए थे। तो कैवल्य यानी सर्वोच्च ज्ञान प्राप्त हो जाने के पश्चात इन्हें इतने सारे नामों से जाना गया था, ठीक है। आपको बता दें कि जैन धर्म के 24वें तीर्थकर हैं महावीर, जैन धर्म के 24वें तीर्थकर हैं। जैन धर्म के त्रिरत्न हैं सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक चरित्र। इसके अलावा जैन धर्म में पंच महाव्रत बताए गए हैं। तो पंच महाव्रत का संबंध जो है ये जैन धर्म से है। पंच महाव्रत हैं सत्य, अहिंसा, अपरिग्रह, अस्तेय और ब्रह्मचर्य। महावीर ने पांचवा व्रत ब्रह्मचर्य दिया है, जबकि शेष चार व्रत पार्श्वनाथ द्वारा प्रतिपादित थे। तो ये चीज भी आप ध्यान रखेंगे कि महावीर ने केवल जो पांचवा व्रत है ब्रह्मचर्य, इसका प्रतिपादन किया है, ठीक है। इसके अलावा जो शेष चार व्रत हैं ये पार्श्वनाथ के द्वारा प्रतिपादित किए गए हैं। इसके अलावा स्यादवाद या सप्तभंगनीय को ज्ञान की सापेक्षता का सिद्धांत कहा जाता है। चलिए बात करते हैं महावीर एवं जैन धर्म से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों की, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं भगवान महावीर का भगवान महावीर का प्रथम शिष्य कौन था? तो भगवान महावीर का प्रथम शिष्य था जामाली, जो इनके जमाता भी थे। इसके अलावा त्रिरत्न क्या थे जैन धर्म में? तो जैन धर्म के त्रिरत्न हैं सटीक ज्ञान, सटीक आस्था, सटीक क्रिया। इसके अलावा आजीवक संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? तो आजीवक संप्रदाय के संस्थापक थे मक्खली गोशाल, जो कि महावीर के शिष्य थे, परंतु कालांतर में सदस्यता इन्होंने त्याग दी थी। किन जैन तीर्थकरों का उल्लेख ऋग्वेद में मिलता है? तो आपको याद रखना है ऋषभदेव, जो कि पहले तीर्थकर थे जैन धर्म के। इसके अलावा 22वें तीर्थकर अरिष्टे नेमी, इन दोनों का ही वर्णन ऋग्वेद में मिलता है। सर्वाधिक पूर्वकालिक जैन ग्रंथ कौन सा है? तो ये है चौदह उपपर्व, ये सर्वाधिक पूर्वकालिक जैन ग्रंथ है।
तो फ्रेंड्स नेक्स्ट है आपका मगध साम्राज्य। यहाँ पर हम मगध साम्राज्य के उत्कर्ष के बारे में जानेंगे। देखिए, पुराणों के अनुसार मगध पर शासन करने वाला पहला राजवंश बृहद्रथ वंश था। ठीक है, तो ये चीज आप याद रखेंगे कि मगध पर शासन करने वाला पहला राजवंश कौन सा हुआ है, तो ये था आपका बृहद्रथ वंश। ठीक है, जरासंध इसी वंश का शासक था, जिसका विवरण महाभारत में भी मिलता है। मगध से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य यहाँ पर आप देख सकते हैं। मगध का सर्वप्रथम उल्लेख अथर्ववेद संहिता में प्राप्त होता है। वैदिक साहित्य में मगध के लोगों हेतु व्रात्य शब्द का प्रयोग हुआ है, जिसका अर्थ है पतित। तैत्तिरीय ब्राह्मण में मगध के लोगों के लिए तेज बोलने वाला बताया गया है। गौतम धर्मशास्त्र एवं मनु संहिता के अनुसार मगध एक मिश्रित जाति का घोतक है, जो वैश्य पुरुष तथा क्षत्रिय महिला के संकरण से निर्मित है। संखायन आरण्यक में कहा गया है कि मध्यमा प्रतिबोधि का पुत्र मगध का निवासी था। तो ये कुछ मगध से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य हैं। ठीक है, अभी नेक्स्ट है आपका हर्यक वंश। हर्यक वंश के बारे में जानते हैं। देखिए, अन्य साहित्यिक स्रोतों के अनुसार मगध का पहला राजवंश हर्यक वंश था, जिसकी स्थापना बिंबिसार ने की थी। बिंबिसार ने कौशल की राजकुमारी कौशला देवी प्रसेनजीत की बहन से विवाह कर काशी को दहेज में प्राप्त किया था। तो आप यहाँ पर ध्यान रखेंगे कि बिंबिसार ने बिंबिसार ने कौशल की राजकुमारी कौशला देवी, जो कि प्रसेनजीत की बहन थी, बिंबिसार ने इन्हों बिंबिसार ने कौशला देवी से विवाह किया और काशी को दहेज में प्राप्त किया था। इसके अलावा उसने वैशाली की राजकुमारी चेलन्ना से भी विवाह किया था। बिंबिसार ने अंग नरेश ब्रह्मदत्त को विजित कर अंग राज्य को मगध में मिला लिया था। तो ये चीज आप ध्यान देंगे कि अंग राज्य को मगध में किसने मिलाया था, बिंबिसार ने। उसका अवंती के शासक चंड प्रद्योत के साथ मैत्रीपूर्ण संबंध थे। कालांतर में प्रघोत के इलाज के लिए बिंबिसार अपने वैद्य जीवक को भेजा था। ठीक है, तो जीवक किसका वैद्य था, जीवक बिंबिसार का वैद्य था। बिंबिसार महात्मा बुद्ध का अनुयायी था। इसके अलावा विनय पिटक के अनुसार बिंबिसार अस्सी हजार गांवों का प्रमुख था। बौद्ध ग्रंथों के अनुसार उसके पुत्र आजात शत्रु ने उसकी हत्या कर मगध का शासक बना लिया था, बन गया था। आजात शत्रु द्वारा बिंबिसार की हत्या से क्रोधित काशी नरेश प्रसेनजीत ने मगध से काशी वापस ले ली थी। कालांतर में दोनों में युद्ध और संधि हो जाती थी। आजात शत्रु का कौशल की राजकुमारी वाजिरा से विवाह होता है, वह उसे काशी पुनः प्राप्त हो जाती है। आजात शत्रु ने अपने मंत्री वशकार की मदद से वज्जी संघ में फूट डलवा दी और लिच्छवियों पर आक्रमण कर उन्हें परास्त कर दिया।
दोस्तों, आपको बता दें कि उसके ही शासनकाल में महात्मा बुद्ध की मृत्यु चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्ण में हुई थी। चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्ण में इसके ही संरक्षण में प्रथम बौद्ध संगति का आयोजन राजगृह में महाकश्यप की अध्यक्षता में किया गया था। तो आपने देखा था कि जब प्रथम बौद्ध संगति हुई थी तो उसके समय में कौन शासक था, तो अजातशत्रु था, ये हमने देखा था अभी, ठीक है। तो इसी के टाइम में महात्मा बुद्ध की मृत्यु होती है और इसी के संरक्षण में, अजातशत्रु के संरक्षण में ही प्रथम बौद्ध संगति का आयोजन होता है, जिसके अध्यक्ष कौन थे? महाकश्यप, ठीक है। और कहाँ पर इसका आयोजन हुआ था? राजगृह में। ये चीज आप याद रखेंगे। देखिए, अजातशत्रु की मृत्यु के बाद उसका पुत्र उदयनी मगध का शासक बना, ठीक है। उसने अपनी राजधानी राजगृह से पाटलिपुत्र स्थानांतरित की थी। तो ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है कि अजातशत्रु की मृत्यु के बाद उसका पुत्र कौन था? उदयनी। उदयनी मगध का शासक बनता है और इसने अपनी राजधानी को राजगृह से कहाँ पर हस्तांतरित किया था? पाटलिपुत्र में। ये क्वेश्चन भी आपसे अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है कि कौन से शासक ने अपनी राजधानी को राजगृह से पाटलिपुत्र स्थानांतरित किया था, तो ये थे आपके उदयनी, ठीक है, जो कि मगध के शासक बनते हैं अजातशत्रु की मृत्यु के बाद। उदयनी के तीनों पुत्रों अनिरुद्ध, मुंडक और नागदशक ने क्रम से अल्पकाल तक शासन किया था। देखिए, मगध का उत्कर्ष, तो मगध का उत्कर्ष यहाँ पर आप इस चार्ट के माध्यम से समझ सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पर आपका हर्यक वंश है। हर्यक वंश की स्थापना बिंबिसार ने की थी। दूसरा आपके सामने शिशुनाग वंश है, शिशुनाग वंश की स्थापना शिशुनाग ने की थी। तीसरा है आपके सामने नंद वंश, नंद वंश की स्थापना महानंदिन यानी महापद्मानंद ने की थी, ठीक है। महानंदिन आठ पुत्रों का शासक, उग्रसेन, पांडुक, पांडुगति, भूतपाल, राष्ट्रपाल, ठीक है, गोविश, गोविशानक, दश सिद्धिकद और कैवर्त। तो ये था आपका नंदवंश। चलिए बात करते हैं हर्यक वंश की। तो आप देख सकते हैं हर्यक वंश की स्थापना बिंबिसार ने की। बिंबिसार के बाद आप देख सकते हैं अजातशत्रु। अजातशत्रु ये पिता की हत्या करने वाला शासक था। ये पिता की हत्या यानी बिंबिसार की हत्या करके अजातशत्रु गद्दी पर बैठा था। अजातशत्रु के समय ही प्रथम बौद्ध संगति हुई थी। प्रथम बौद्ध संगति के समय ही सुत्त पिटक और विनय पिटक का संकलन भी किया गया था, ठीक है। अजातशत्रु के बाद आप यहाँ पर एक टाइमलाइन देख सकते हैं। अजातशत्रु के बाद उदयनी शासक बनता है, ठीक है। उदयनी पिता की हत्या करने वाला, इन्होंने भी अपनी पिता की हत्या की और शासक बने। उदयनी जो थे ये जैन धर्म के अनुयायी थे और इन्होंने अपनी राजधानी, इन्होंने राजधानी परिवर्तन किया था राजगृह से पाटलिपुत्र में। और इनके तीन पुत्र थे, अनिरुद्ध, मुंडक और नागदशक, ठीक है। इसी चीज को अभी हमने ऊपर काफी अच्छे से समझ लिया है। दूसरा यहाँ पर शिशुनाग वंश आप देख सकते हैं, जिसकी स्थापना शिशुनाग के द्वारा की गई है। इनकी राजधानी वैशाली थी।
काला अशोक या काकवर्ण, ठीक है, इनके राजा हुए हैं काला अशोक। इन्हीं के समय में द्वितीय बौद्ध संगति हुई थी। बौद्ध संघ का विभाजन भी हो गया था महासंघिक और स्थविर में, ठीक है, द्वितीय बौद्ध संगति के समय में। इसके अलावा महासात्विक नंदीवर्धन, ये नंदीवर्धन जो थे ये इसके अंतिम शासक थे। ये क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा सकता है, शिशुनाग वंश के अंतिम शासक कौन थे, तो ये थे नंदीवर्धन, ठीक है, इसे आप ध्यान रखेंगे। नंद वंश की में बात करते हैं, नंद वंश के बारे में, तो नंद वंश आप देख सकते हैं, धनानंद नंद वंश के अंतिम शासक, इसी की हत्या कर चंद्रगुप्त ने मौर्य साम्राज्य की स्थापना की थी, ठीक है। धनानंद नंद वंश के अंतिम शासक थे और धनानंद की हत्या करके ही चंद्रगुप्त मौर्य ने मौर्य साम्राज्य की स्थापना की थी। तो नंद वंश के बाद आपका मौर्य वंश आता है। चलिए आगे बढ़ते हैं फिर। देखिए फ्रेंड्स, अभी हम शिशुनाग वंश को यहाँ पर डिटेल में डिस्कस करेंगे। देखिए शिशुनाग वंश आपका 412 से 344 ईस्वी पूर्ण था। शिशुनाग हर्यक वंश के अंतिम राजा नागदशक का अमात्य व काशी का राज्यपाल था। शिशुनाग ने अवंती, कौशल और वत्स को विजित कर मगध साम्राज्य का विस्तार किया था। उसके पश्चात उसका पुत्र कालाशोक शासक बना। इसके समय में ही वैशाली में द्वितीय बौद्ध संगति आयोजित हुई, जिसमें स्थविर और महासंघिक के रूप में बौद्ध धर्म का विभाजन हो गया था। नंदीवर्धन या महानंदिन शिशुनाग वंश का अंतिम शासक था। नेक्स्ट है आपका नंदवंश। नंदवंश 344 से 321 ईस्वी पूर्ण रहा, ठीक है। महापद्मानंद ने शिशुनाग वंश का अंत कर नंदवंश की स्थापना की। पुराणों में उसे सर्वछत्रांतक कहा गया है। उसे एक छत्र अथवा एक राट भी कहा जाता था। तो एक राट किसे कहा जाता था? महापद्मानंद को। उसे शूद्र व दासी पुत्र भी बताया गया है। उसे इक्ष्वाकु, पांचाल, कुरु, दहे, कलिंग, सूरसेन, मैथिल, अश्मक, वीतिहोत्र राज्यों का शासक भी बताया गया है। उसके समय में मगध साम्राज्य की सीमा गंगा घाटी को पार कर गई थी। इस वंश का अंतिम शासक धनानंद था, ठीक है। नंद वंश का अंतिम शासक धनानंद था। उसी के समय यूनानियों सिकंदर का आक्रमण हुआ था। तो सिकंदर का आक्रमण कौन से राजा के समय हुआ था? धनानंद। धनानंद सिकंदर के समकालिक था, ये चीज आप ध्यान रखेंगे। धनानंद के शासन के दौरान ही लगभग 326 ईस्वी पूर्ण में सिकंदर ने भारत के उत्तर पश्चिमी सीमावर्ती क्षेत्र पर आक्रमण किया। किंवदंतियों में यह मिलता है कि धनानंद ने चाणक्य को अपमानित किया था, ठीक है। चाणक्य को अपमानित किसने किया था? धनानंद ने। तो धनानंद ने ही, जो कि नंद वंश के राजा थे, इन्होंने चाणक्य को अपमानित किया था। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट है आपका छठी शताब्दी ईस्वी पूर्ण में बिहार स्थित महाजनपद। तो बिहार स्थित महाजनपद था आपका अंग महाजनपद, ठीक है। अंग महाजनपद के बारे में हमने देखा था, अभी भी देख लेते हैं।
अंग महाजनपद की वर्तमान स्थिति क्या है? तो वर्तमान में जो आपका अंग महाजनपद था ये आधुनिक भागलपुर व मुंगेर में पड़ता है, ठीक है। इसके प्रमुख नगर कौन से हैं? प्रमुख नगर हैं अश्वपुर और भद्रिका, ठीक है। अंग महाजनपद की राजधानी क्या थी? तो इसकी राजधानी थी चंपा, काफी इंपॉर्टेंट है, इसे आप याद रखेंगे। इसके अलावा इसके अन्य नाम भी आप देख सकते हैं, मालिनी, महाभारत, हरिवंश एवं अन्य पुराणों में इसका वर्णन है। काल चंपा, काल चंपा जातक कथाएं, वाणिगम्य जैन ग्रंथ है। चंपा एवं गंगा नदी के संगम पर स्थित है। प्रथम शासक राजा अंग थे, ठीक है, और अंतिम शासक थे इसके ब्रह्मदत्त, जो कि बिंबिसार के द्वारा पराजित भी किए गए थे। नेक्स्ट है आपका मगध साम्राज्य। मगध साम्राज्य का उदय, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मगध की राजधानी। मगध की प्रारंभिक राजधानी क्या थी? गिरिव्रज थी, ठीक है, गिरिव्रज ये मगध की प्रारंभिक राजधानी थी और बाद में इसकी राजधानी हो गई थी पाटलिपुत्र। ये चीज आप यहाँ पर याद रखेंगे, ठीक है।
नेक्स्ट है हमारा मौर्य वंश। यहाँ पर हम मौर्य वंश को समझेंगे थोड़ा सा डिटेल में, ठीक है। देखिए, पुराण, बौद्ध एवं जैन साहित्य, कौटिल्य के अर्थशास्त्र तथा विदेशी लेखकों के द्वारा मौर्य वंश के विषय में जानकारी प्राप्त होती है। स्ट्रैबो एवं जस्टिन ने चंद्रगुप्त मौर्य को सैंड्रोकॉट्स, जबकि एरियन और प्लूटार्क ने एंड्रोकॉट्स कहा है, ठीक है। ये भी आप याद रखेंगे कि चंद्रगुप्त मौर्य को सैंड्रोकॉट्स और एंड्रोकॉट्स किसने कहा है, ठीक है, तो आपको इनके नाम याद रखने हैं। इसके अलावा विलियम जॉन्स ने सर्वप्रथम सैंड्रोकॉट्स की पहचान भारतीय ग्रंथों में वर्णित चंद्रगुप्त मौर्य से की थी। तो सैंड्रोकॉट्स का संबंध किससे है? चंद्रगुप्त मौर्य से, ये चीज आप ध्यान रखेंगे। इसके अलावा जेम्स प्रिंसेप ने अठारह सौ सैंतीस ईस्वी में ब्राह्मी लिपि को विकूटित किया था, ठीक है, डिकोड किया था। 326 ईस्वी पूर्व में मकदूनिया यूनान के शासक सिकंदर का भारत पर आक्रमण होता है। सिकंदर का भारत पर आक्रमण कब होता है? 326 ईस्वी पूर्व में, ठीक है। सिंधु नदी को पार करके सिकंदर झेलम के तट तक आ जाता है। यहीं उसका पोरस से युद्ध होता है, जिसे वितस्ता या हाइडेस्पिस का युद्ध भी कहते हैं। व्यास नदी के तट पर सिकंदर की सेना आगे बढ़ने से इनकार कर देती है। व्यास नदी से ही नंद साम्राज्य की सीमा आरंभ होती थी। उस समय नंद वंश का शासक धनानंद था, ठीक है, घनानंद था। सिकंदर भारत में लगभग 19 महीने रहा। ध्यातव्य है कि किसी भी भारतीय स्रोत में सिकंदर के अभियान का कोई उल्लेख नहीं प्राप्त होता है। एरियन द्वारा लिखित एनाबेसिस ऑफ अलेक्जेंडर में सिकंदर के विजय अभियान का उल्लेख प्राप्त होता है। उल्लेखनीय है कि अरिस्टोबुलस, ओनेसिक्रेटस एवं निर्याकस सिकंदर की सेना के साथ आने वाले इतिहासकार थे, ठीक है। अभी हम पढ़ेंगे चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में, ठीक है।
चंद्रगुप्त मौर्य ने ही मौर्य वंश की स्थापना की थी। चंद्रगुप्त मौर्य का टाइम पीरियड है 321 ईस्वी पूर्ण से दो सौ अट्ठानवे ईस्वी पूर्ण। देखिए, अपने गुरु चाणक्य की सहायता से धनानंद को पराजित कर चंद्रगुप्त मगध का शासक बना। महावंश टीका के अनुसार मौर्य क्षत्रिय थे तथा बौद्ध परंपरा में भी मौर्यों को क्षत्रिय कुल का वर्जित किया गया है। दूसरी तरफ जैन परंपरा चंद्रगुप्त मौर्य को निम्न जाति से संबंधित मानती है। ब्राह्मण ग्रंथ के अनुसार चंद्रगुप्त मौर्य नंदराज की शूद्र पत्नी का पुत्र था। 305 ईस्वी पूर्ण के आसपास सेल्यूकस निकेटर से चंद्रगुप्त मौर्य का युद्ध हुआ। युद्धोपरांत हुई संधि से चंद्रगुप्त को एरिया हेरात, अराकोसिया, कंधार, जैड्रोसिया, मकरान, बलूचिस्तान तथा पैरोपनिसदाई काबुल का क्षेत्र प्राप्त हुआ। साथ ही यूनानी राजकुमारी से उसका विवाह भी हुआ था। सेल्यूकस निकेटर ने अपने राजदूत मेगस्थनीज को चंद्रगुप्त के दरबार में भेजा था। मेगस्थनीज ने इंडिका नामक पुस्तक की रचना की थी। तो ये पॉइंट आप दोनों को याद रखेंगे कि सेल्यूकस निकेटर ने मेगस्थनीज जो उसका राजदूत था चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजा था और मेगस्थनीज ने इंडिका नामक पुस्तक की रचना की थी। ये चीज आप ध्यान रखना। जीवन के अंतिम समय में चंद्रगुप्त अपने पुत्र बिंदुसार को सत्ता सौंपकर जैन मुनि भद्रबाहु के साथ श्रवण बेलगोला कर्नाटक चले गए और वहीं संलेखना उपवास से अपने प्राण त्याग दिए। ठीक है, तो यहाँ पर आप ध्यान रखेंगे श्रवण बेलगोला ये स्थान कहाँ पर है, ये कर्नाटक में है और संलेखना, ये संलेखना के द्वारा इन्होंने अपने प्राण त्याग दिए थे। तो चंद्रगुप्त मौर्य के बाद शासक बनते हैं बिंदुसार। ठीक है, बिंदुसार दो सौ अट्ठानवे ईस्वी पूर्ण से दो सौ तिहत्तर ईस्वी पूर्ण तक रहते हैं। इसे अमित्रघात, भद्रसार, सिंहसेन आदि कहा गया है। यूनानी लेखकों के अनुसार उसका नाम अल्ट्री चेहीज या अमित्र चेट्स था। इसी के समय सीरिया के शासक एंटियोकस का राजदूत डाइमेकस तथा मिस्र के शासक टॉलमी द्वितीय फिलाडेल्फस का राजदूत डाइनोस डाइन्योसियस मौर्य दरबार में आए थे। बिंदुसार आजीवक संप्रदाय का अनुयायी था। ठीक है, बिंदुसार के बाद जो शासक होते हैं ये होते हैं अशोक। अशोक दो सौ तिहत्तर ईस्वी पूर्ण से दो सौ बत्तीस ईस्वी पूर्ण के समय में रहते हैं। देखिए, सिंहासन पर बैठने के बाद दो सौ उनहत्तर ईस्वी पूर्ण में राज्याभिषेक राज्याभिषेक से पूर्व वह उज्जैन तथा तक्षशिला का राज्यपाल था। दो सौ इकसठ ईस्वी पूर्ण में कलिंग विजय की थी अशोक ने। इसके बाद सिंहली अनुश्रुति के अनुसार निग्रोध के प्रवचन से अशोक ने बौद्ध धर्म अपनाया था और मोगली मोगली लिपुतिस का शिष्य बना था। इससे पूर्व अशोक शैव था। ठीक है, राज्य अभिषेक के दस वर्ष बाद उसने बोधगया की यात्रा की। चौदह वर्ष बाद धम्म महापात्र मात्रों की नियुक्ति की। बीस वर्ष बाद लुम्बिनी गया और उसे उल्विक कर मुक्त घोषित किया तथा भाग एक कर को एक बटा छह से घटाकर एक बटा आठ कर दिया।
चलिए अभी बात करते हैं अशोक से जुड़े कुछ अभिलेखों की। देखिए अशोक के अभिलेख, अशोक के शाहबाजगढ़ी एवं मानसेहरा पाकिस्तान अभिलेख खरोष्टी लिपि में उत्कीर्ण है। तक्षशिला तथा लगमान से अरामेइक लिपि में उत्कीर्ण अभिलेख, सरेकुना से यूनानी तथा अरामेइक लिपियों में उत्कीर्ण अभिलेख प्राप्त हुए हैं। अशोक का इतिहास भी हमें इन्हीं अभिलेखों से प्राप्त होता है। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं अशोक के प्रमुख अभिलेख। सबसे पहले अभिलेख संख्या प्रथम लेख देखते हैं। इसमें जीव हत्या पर निषेध का वर्णन किया गया है। दूसरा लेख अशोक द्वारा विजित राज्यों एवं चोल, पांड्य, सतियापुत, केरलपुत, चेर, ताम्रपानी, अंत्योक, यवनराज व अन्य पड़ोसी राजाओं के प्रदेशों में भी मनुष्यों तथा पशुओं की चिकित्सा का उल्लेख किया गया है दूसरे लेख में। आठवां लेख, आठवां लेख में अशोक की धम्म यात्राओं का उल्लेख किया गया है। ग्यारहवें लेख में धम्मदान का उल्लेख किया गया है और अशोक के तेरहवें अभिलेख में अशोक का यह सबसे बड़ा लेख है और अशोक की कलिंग विजय का उल्लेख अशोक के तेरहवें ही अभिलेख में किया गया है। ये चीज़ यहाँ पर आपको याद रखनी है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, देखिए बौद्ध धर्म के प्रचार हेतु अशोक ने दूतों एवं प्रचारकों को विदेश भेजा। अपने दूसरे तथा तेरहवें शिलालेख में उसने उन देशों का नाम लिखवाया जहां दूत भेजे गए थे। दक्षिण सीमा पर स्थित राज्य चोल, पांड्य, सतियपुत, केरलपुत एवं ताम्रपर्णी बताए गए हैं। वैशाली सिंह शीर्ष बिहार में स्थित है। बात करते हैं अशोक के गुहा लेख की। दक्षिण बिहार के जहानाबाद जिले में स्थित बराबर नामक तीन गुफाओं की दीवारों पर अशोक के उत्कीर्ण लेख प्राप्त हुए हैं। लोरिया अरेराज स्तंभ लेख, ये स्तंभ बिहार राज्य के पूर्वी चंपारण जिले में है। रामपुरवा स्तंभ लेख बिहार राज्य के पश्चिम चंपारण जिले में है। लोरिया नंदनगढ़ स्तंभ लेख बिहार राज्य के पश्चिम चंपारण जिले में है। तो यहाँ पर आप अशोक के गुहा लेखों को देख सकते हैं, ये कहाँ पर है। ठीक है, लोरिया लेख आपने देखा, ये बिहार के पूर्वी चंपारण जिले में है। रामपुरवा स्तंभ लेख ये पश्चिम चंपारण जिले में है। देन लोरिया नंदनगढ़ लेख यह बिहार राज्य के पश्चिम चंपारण जिले में है। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अशोक के स्तंभ लेख यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। सबसे पहला है दिल्ली टोपरा स्तंभ लेख, ये दिल्ली में स्थित है। दिल्ली मेरठ स्तंभ लेख ये भी दिल्ली में है। प्रयाग कौशाम्बी स्तंभ लेख ये इलाहाबाद प्रयागराज के किले में है। लोरिया अरेराज स्तंभ लेख पूर्वी चंपारण जिला, लोरिया नंदनगढ़ स्तंभ लेख पश्चिम चंपारण, रमपुरवा या रामपुरवा ये आपका राष्ट्रीय संग्रहालय दिल्ली के प्रवेश द्वार पर रखा गया है। इसके अलावा संकिसा या संकाश्य स्तंभ लेख ये उत्तर प्रदेश के कन्नौज जिले में है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
और अभी हम समझेंगे मौर्य साम्राज्य में मौर्य प्रशासन को हम यहाँ पर समझेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर आप मौर्य प्रशासन देख सकते हैं। सबसे पहले आप देख पा रहे हैं सम्राट, सम्राट के बाद ये प्रांत, देन मंडल, आहार, स्थानीय से द्रोणमुख, खारवटिक, संग्रहण और ग्राम। तो सबसे छोटी इकाई यहाँ पर ग्राम हो जाती है। चंद्रगुप्त मौर्य ने शासन संचालन को सुचारू रूप से चलाने के लिए अपने राज्य को चार प्रांतों में विभाजित किया, जिन्हें चक्र कहा जाता था। इन प्रांतों का शासन सम्राट के प्रतिनिधियों द्वारा संचालित होता था। अशोक के अभिलेखों के अनुसार सम्राट अशोक के काल में प्रांतों की संख्या पांच हो गई थी। ठीक है, तो ये चीज आप देख सकते हैं। यहाँ पर आप प्रांत और उनकी राजधानी को देख पा रहे हैं। सबसे पहले है प्राची। प्राची जो अभी मध्य प्रदेश है, तो प्राची की राजधानी पाटलिपुत्र थी। उद्दिच, उद्दिच की राजधानी उत्तरापथ की राजधानी तक्षशिला थी। दक्षिणापथ की राजधानी स्वर्णगिरी थी। अवंतित, अवंती की राजधानी उज्जैन थी और कलिंग की राजधानी यहाँ पर तोशली थी। प्रांतों का प्रशासन कुमारामात्य, कुमार या आर्यपुत्र नामक पदाधिकारियों के द्वारा होता था। प्रांत मंडल में तथा मंडल जिलों में विभक्त होते थे, जिन्हें आहार या विषय कहा जाता था, जिसका प्रशासक विषयपति कहलाता था। स्थानीय आठ सौ ग्रामों का समूह का प्रशासनिक अधिकारी स्थानिक था। गोप दस गांवों का प्रशासक था। ये शब्दावली काफी जरूरी है, इंपॉर्टेंट है, महत्वपूर्ण है। तो गोप क्या है? गोप दस गांवों का प्रशासक होता था। ठीक है, बात करते हैं नगर प्रशासन की। मेगस्थनीज के अनुसार नगरीय प्रशासन तीस सदस्यों के मंडल द्वारा चलाया जाता था। यह मंडल छह समितियों में विभाजित था। ठीक है, आप यहाँ पर देख सकते हो इन छह समितियों को, जैसे प्रथम समिति है उद्योग शिल्पों का निरीक्षण के लिए है, दूसरी समिति विदेशियों की देखरेख करने के लिए है, तीसरी समिति जनगणना के लिए है, चौथी समिति व्यापार वाणिज्य की व्यवस्था, पांचवी विक्रय की व्यवस्था निरीक्षण और छठी समिति बिक्री कर व्यवस्था के लिए है। नगर में पुलिस व्यवस्था थी जिसे रक्षित कहा जाता था। यूनानी स्रोतों में वर्णित अधिकारी एग्रोनोमई, एग्रोनोमई ये जिला अधिकारी थे, ठीक है, और एंटीनोमई ये नगर आयुक्त हुआ करते थे। बात करते हैं सैन्य व्यवस्था की, तो चंद्रगुप्त के प्रधानमंत्री कौटिल्य के अनुसार चारों वर्णों के लोग सेना में शामिल हो सकते थे। मेगस्थनीज के अनुसार सैन्य प्रशासन हेतु एक तीस सदस्यीय पृथक विभाग विद्यमान था, जिसे पांच-पांच सदस्यीय छह समितियों में विभाजित किया गया था। ये समितियां इस प्रकार थी। प्रथम समिति जल सेना से संबंधित, दूसरी समिति रसद सामग्री के प्रबंधन से संबंधित, तीसरी समिति पैदल सैनिकों से संबंधित, चौथी अश्वारोही सेना से संबंधित, पांचवी गज सेना से संबंधित और छठी रथ सेना से संबंधित। सैनिक प्रबंध का सर्वोच्च अधिकारी अंतपाल कहलाता था। ठीक है, अंतपाल ये वर्ड आप ध्यान रखेंगे, ये सैनिक प्रबंध का सर्वोच्च अधिकारी होता था अंतपाल। यह सीमांत क्षेत्रों का भी व्यवस्थापक होता था। यूनानी स्रोतों के अनुसार चंद्रगुप्त मौर्य की सेना में छह लाख पैदल, तीस हजार अश्वारोही, नौ हजार हाथी, आठ सौ रथों से सुसज्जित अजय सैनिक थे।
अशोक के परवर्ती मौर्य सम्राट। मगध साम्राज्य के महान मौर्य सम्राट अशोक की मृत्यु 232 ईस्वी पूर्ण में हुई थी। अशोक के उपरांत अगले पांच दशक तक उनके निर्बल उत्तराधिकारी शासन संचालित करते रहे। अशोक के उत्तराधिकारी अशोक की मृत्यु के बाद मौर्य साम्राज्य पश्चिमी और पूर्वी भाग में बट गया था। पश्चिमी भाग पर कुणाल शासन करता था, पूर्वी भाग पर संप्रति का शासन था। लेकिन 180 ईस्वी पूर्ण तक पश्चिमी भाग पर बैक्टीरिया तथा यूनानियों का पूर्ण अधिकार हो गया था। पूर्वी भाग पर दशरथ का राज्य था। अंतिम मौर्य सम्राट बृहद्रथ की हत्या उसके सेनापति पुष्यमित्र ने कर दी। इससे मौर्य साम्राज्य समाप्त हो जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर मौर्य साम्राज्य का अंत हो जाता है। और मौर्य साम्राज्य का अंतिम मौर्य सम्राट कौन था? बृहद्रथ। इसे भी आप याद रखेंगे, जिसकी हत्या उसके सेनापति पुष्यमित्र ने ही कर दी थी। ठीक है, पुष्यमित्र ने इनकी हत्या कर दी और बाद फिर पुष्यमित्र ने ही शुंग वंश की स्थापना की। तो अभी नेक्स्ट है आपका शुंग वंश। देखिए, मौर्य शासक बृहद्रथ की हत्या कर उसका सेनापति पुष्यमित्र शुंग मगध का शासक बना। उसकी उपाधि सेनानी थी। उसने यवन आक्रमण को विफल किया था। पुष्यमित्र ने दो अश्वमेध यज्ञ किए। इसके पुरोहित पतंजलि थे। पुष्यमित्र शुंग के काल में ही पतंजलि ने महाभाष्य एवं मनु ने मनुस्मृति की रचना की थी। उसके बाद उसका पुत्र अग्निमित्र शासक बना। इसी अग्निमित्र और मालविका से जुड़ी कहानी पर महाकवि कालिदास ने मालविका अग्निमित्रम नामक नाटक की रचना की है। देवभूति इस वंश का अंतिम शासक था। ठीक है, नेक्स्ट है आपका कण्व वंश। कण्व वंश देवभूति के मंत्री वासुदेव ने उसकी हत्या कर कण्व वंश की नींव डाली। सुशर्मा इस वंश का आखिरी शासक था। नेक्स्ट है कुषाण वंश। कुषाण वंश काफी इंपॉर्टेंट है। देखिए, कनिष्क ने पाटलिपुत्र को विजित कर अश्वघोष को अपने साथ ले लिया। कुषाणकालीन नागार्जुन नालंदा के एक प्रसिद्ध रसायनविद थे। प्रयोगशाला में प्रयोग किए जाने वाले उपकरण बीकर का आविष्कार नागार्जुन ने किया था। कुषाण साम्राज्य के बाद पाटलिपुत्र पर लिच्छवियों का शासन रहा। कुषाण वंश के बाद फाइनली आपका आता है गुप्त वंश। ठीक है, गुप्ता एज यहाँ पर आ जाती है। समुद्रगुप्त का प्रयाग प्रशस्ति, कुमार गुप्त का बिलसड़ स्तंभ लेख, स्कंदगुप्त का भीतरी स्तंभ लेख के आधार पर निष्कर्षतः इस वंश का प्रथम शासक श्री गुप्त था, जिसकी उपाधि महाराज थी। इसका उत्तराधिकारी घटोत्कच था। चंद्रगुप्त प्रथम पहला शासक था जिसने महाराजा अधिराज की उपाधि धारण की थी। हम यहाँ पर पढ़ रहे हैं गुप्त वंश को। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं गुप्त वंश के संस्थापक कौन थे? श्री गुप्त। ठीक है, वास्तविक संस्थापक कौन थे? चंद्रगुप्त प्रथम। और अंतिम शासक कौन थे? विष्णुगुप्त। इन्हें आप याद रखेंगे। और गुप्त वंश को ही भारतीय इतिहास का स्वर्णकाल भी कहा जाता है।
यहाँ पर आप देख सकते हैं श्रीगुप्त के बारे में। श्रीगुप्त की इन्होंने जो है महाराज की उपाधि धारण की थी और इनके उत्तराधिकारी घटोत्कच थे। चीनी यात्री इत सिंह द्वारा उल्लेख किया गया है, मृगरिखिवान में मंदिर निर्माण इन्होंने करवाया था। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। उसने लिच्छवी राजकुमारी कुमार देवी से विवाह किया। अपने राज्याभिषेक के आधार पर इसने गुप्त संवत की शुरुआत की। संपूर्ण बिहार और उत्तर प्रदेश के कुछ हिस्से उसके राज्य में शामिल थे। तो दोस्तों गुप्त वंश के अगले राजा है समुद्रगुप्त। यहाँ पर हम समुद्रगुप्त के बारे में पढ़ेंगे। देखिए, अभिलेखों और सिक्कों पर इसे पराक्रमांक, अप्रतिरथ, व्याघ्र पराक्रम, सर्वराजोचिता आदि उपाधियां प्रदान की गई हैं। इतिहासकार वी ए स्मिथ ने इसे भारत का नेपोलियन भी कहा है। आर्यवर्त के द्वितीय अभियान में नौ राजाओं को विजित किया। दक्षिणापथ अभियान में बारह राजाओं को विजित किया। दक्षिणापथ अभियान में विजित क्षेत्रों पर समुद्रगुप्त ने केवल अधिराजत्व का दावा किया। उसकी नीति ग्रहण मोक्ष अनुग्रह की थी। अशोक के स्तंभ इस इलाहाबाद स्तंभ लेख पर समुद्रगुप्त की प्रशस्ति उसके संविधा संधि विग्रहिक एवं राजकवि हरिसेन ने लिखा है। प्रयाग प्रशस्ति की रचना हरिसेन ने की थी। प्रयाग प्रशस्ति अशोक के स्तंभ लेख पर उत्कीर्ण है। समुद्रगुप्त द्वारा स्वयं को इलाहाबाद स्तंभ लेख अर्थात प्रयाग प्रशस्ति में लिच्छवी दोहित्र कहा गया है। उल्लेखनीय है कि समुद्रगुप्त ने विजयों के उपरांत अश्वमेध यज्ञ किया तथा सोने के सिक्के जारी किए। अगले हैं रामगुप्त, इसकी ऐतिहासिकता संदिग्ध है। नेक्स्ट है आपके चंद्रगुप्त द्वितीय। ठीक है, समुद्रगुप्त के बाद यहाँ पर चंद्रगुप्त द्वितीय है, इन्हें देखते हैं। इसे देवराज, देवगुप्त, देवश्री, विक्रमादित्य, परम भागवत आदि उपाधियों से भी जाना जाता है। इसने ध्रुव देवी एवं कुबेर नागा से विवाह किया था। दिल्ली के मेहरौली स्थित लोह स्तंभ लेख पर चंद्र शासक द्वारा सिंधु के पार बाहिलिकों और पूर्व में बंग शासकों पर विजय का वर्णन है। चंद्र की पहचान चंद्रगुप्त द्वितीय से की जाती है। इसने अपनी पुत्री प्रभावती का विवाह वाकाटक नरेश रुद्रसेन द्वितीय से किया था। चीनी यात्री फाहियान ने इसके समय में ही भारत की यात्रा की थी। ऐसा माना जाता है कि उसके दरबार में नौ रत्न विराजते थे। तो आपको याद रखना है, चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में ही नौ रत्न यानी नवरत्न हुआ करते थे, जिसमें कालिदास, धन्वंतरी, छनपक, अमर सिंह, शंकु, बेताल, भट्ट, घटकर्पर, वराहमिहिर, वररुचि जैसे विद्वान शामिल थे। ठीक है, चंद्रगुप्त द्वितीय के बाद आते हैं कुमारगुप्त प्रथम। कुमारगुप्त प्रथम मंदसौर अभिलेख से कुमारगुप्त के बारे में विस्तृत जानकारी प्राप्त होती है। स्कंदगुप्त के भीतरी अभिलेख से ज्ञात होता है कि कुमारगुप्त के शासनकाल में पुष्यमित्र का आक्रमण हुआ था, जिसे रोकने के लिए कुमारगुप्त ने स्कंदगुप्त को भेजा था। नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना कुमारगुप्त के काल में ही हुई थी। कुमारगुप्त ने महिंद्रा आदित्य की उपाधि धारण की थी। ठीक है, तो ये चीज ध्यान रखेंगे।
अभी अगले राजा हैं हमारे स्कंदगुप्त। स्कंदगुप्त के बारे में देखते हैं। जूनागढ़ अभिलेख से पता चलता है कि स्कंदगुप्त ने मलेच्छों के आक्रमण को विफल कर दिया था। स्कंदगुप्त सुदर्शन झील का पुनरुद्धार करवाया था, जो कि चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा निर्मित थी। कहोम अभिलेख के अनुसार उसकी उपाधि सकरा आदित्य थी। उसने चीन में अपना राजदूत भी भेजा था। नेक्स्ट है गुप्त काल का उत्तराधार, ठीक है, ये गुप्ता काल के बाद की एज है। तो चीनी यात्री सुंगयुन ने लगभग 518 ईस्वी में भारत की यात्रा की। हेनसांग ने छह सौ उनतीस ईस्वी से 645 ईस्वी तक भारत यात्रा की थी। हेनसांग के अनुसार मगध के शासक नरसिंह गुप्त बाला आदित्य में मिहिरकुल मिहिरकुल हून को पराजित किया था। स्कंदगुप्त के बाद पुरुगुप्त, कुमारगुप्त द्वितीय, बुधगुप्त, नरसिंह गुप्त, बाला आदित्य, वैन्यगुप्त, कुमारगुप्त तृतीय ने शासन किया था। विष्णुगुप्त गुप्त वंश का अंतिम शासक था जिसने मगध पर शासन किया। इनका नाम आप याद रखेंगे, गुप्त वंश का अंतिम शासक कौन था? विष्णुगुप्त, ठीक है। गुप्त वंश के साथ ही मगध साम्राज्य का अंत हो गया। अभी नेक्स्ट है आपका पाल वंश। यहाँ पर हम पाल वंश के बारे में पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है। तो पाल वंश के बारे में यहाँ पर हम पढ़ेंगे। देखिए पाल वंश, पाल वंश का संस्थापक गोपाल को माना जाता है। बिहार उसके राज्य में शामिल था। गोपाल ने ओदंतपुरी महाविहार और विश्वविद्यालय की स्थापना की, जो बिहार शरीफ नालंदा जिले में स्थित थे। यह महाविहार हिरण्य प्रभात पर्वत पर पंचानन नदी के किनारे स्थित था। नेक्स्ट है आपका धर्मपाल, ठीक है, धर्मपाल को समझते हैं। इसी के समय त्रिपक्षीय संघर्ष शुरू हुआ। प्रतिहार नरेश वत्सराज ने धर्मपाल को पराजित किया। आगे चलकर राष्ट्रकूट नरेश ध्रुव ने धर्मपाल और वत्सराज दोनों को पराजित किया। ध्रुव के दक्षिण लौटने पर धर्मपाल ने कन्नौज पर आक्रमण कर इंद्रायुध को परास्त कर अपने समर्थक चक्रायुध को कन्नौज के सिंहासन पर बैठा दिया, ठीक है। तो यहाँ पर आप धर्मपाल को देख सकते हैं। इनकी उपाधि थी उत्तरापथ स्वामी परम सौगात, इनकी उपाधि इन्होंने धारण की थी। इसके अलावा विक्रमशिला विश्वविद्यालय है जो कि भागलपुर में है। विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना भी धर्मपाल के द्वारा ही की गई थी। सोमपुरी विहार का निर्माण, कन्नौज शासक इंद्रायुध पर विजय भी धर्मपाल ने हासिल की थी। धर्मपाल के समय ही प्रतिहार शासक नागभट द्वितीय ने मुंगेर तक का क्षेत्र कुछ समय के लिए विजित कर लिया था। धर्मपाल ने विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की तथा बौद्ध विहारों का निर्माण करवाया। विक्रमशिला महाविहार और विश्वविद्यालय भागलपुर जिले में अतिनचक गांव में स्थित है। सोमपुरा महाविहार का निर्माण भी धर्मपाल ने करवाया था। वर्तमान में यह यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में शामिल है। धर्मपाल को अभिलेखों में परम सौगात कहा गया है। गुजराती कवि सोडल ने इसे उत्तरापथ स्वामिन भी कहा है। नेक्स्ट है आपके देवपाल। देवपाल इसने मुंगेर को अपनी राजधानी बनाया। इसने जावा, सुमात्रा, इंडोनेशिया के शैलेंद्र वंशी शासक बालपुत्र देव को नालंदा में विहार बनवाने हेतु पांच गांव प्रदान किए थे। नेक्स्ट है महिपाल प्रथम। इसे पाल वंश की पुनर्स्थापना का श्रेय दिया जाता है। इसी के समय राजेंद्र चोल ने आक्रमण किया था। बौद्ध भिक्षु अतीश दीपंकर के नेतृत्व में इसने तिब्बत में एक दूत मंडल भेजा। नेक्स्ट है आपके रामपाल। रामपाल इस वंश का अंतिम शासक माना जाता है। इसी के समय कैवर्त विद्रोह हुआ था। ठीक है, अभी चलो कुछ परीक्षा उपयोगी तथ्यों की यहाँ पर बात करते हैं। देखिए, परीक्षा उपयोगी तथ्य है, पाल वंश का अंतिम शक्तिशाली शासक कौन था? रामपाल। कैवर्त विद्रोह के समय शासक कौन था? रामपाल। कवि षोडल द्वारा उत्तर पथ स्वामिन की उपाधि दी गई थी धर्मपाल को। ओदंतपुरी महाविहार किस नदी के किनारे स्थित था? पंचानन नदी के किनारे। अरबों द्वारा पाल राज्य को कहा जाता था रुहुमा। देवपाल की माता का नाम रन्ना देवी था। ठीक है, नेक्स्ट है आपका कर्नाट वंश। कर्नाट वंश को देखते हैं। इस वंश का संस्थापक नान्यदेव था। काफी इंपॉर्टेंट ये फैक्ट है, आपसे पूछा जाता है कि कर्नाट वंश का संस्थापक कौन था, तो कर्नाट वंश का संस्थापक नान्यदेव था। इसके बाद गंगदेव, फिर उसका पुत्र नरसिंह देव शासक बना। नरसिंह देव के समय ही बख्तियार खिलजी ने बिहार पर आक्रमण किया तथा नालंदा, विक्रमशिला जैसे महाविहारों को ध्वस्त कर दिया। ठीक है, ये पॉइंट भी आप ध्यान देंगे कि नरसिंह देव के समय ही बख्तियार खिलजी ने बिहार पर आक्रमण किया था और नालंदा, विक्रमशिला जैसे महाविहारों को ध्वस्त कर दिया था। तो ये था आपका कर्नाट वंश और कर्नाट वंश के संस्थापक नान्यदेव। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपका बिहार का प्राचीन इतिहास, Ancient History यहाँ पर कंप्लीट हो जाती है। अभी नेक्स्ट है आपका बिहार का मध्यकालीन इतिहास। तो बिहार का मध्यकालीन इतिहास और बिहार का आधुनिक इतिहास, मॉडर्न हिस्ट्री, इसे हम नेक्स्ट क्लास में कवर करेंगे। I hope कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। Thank you so much friends for watching the class. Keep watching, please like, share and subscribe. Channel को सब्सक्राइब जरूर कर ले, वीडियो को लाइक जरूर किया करें। ठीक है, इसके अलावा अगर आप इस मैगजीन की पीडीएफ लेना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर ले, at the rate P C S mind.